हेलो दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास 12 का सबसे very very most important article. आप लोगों को बताते हैं साइंस पर आता है क्वेश्चन, हर साल पूछने देखने को मिला है। विज्ञान वरदान है या अभिशाप है, इस पर आर्टिकल है, ठीक ना। ये अगले सत्र में भी पूछा गया था, इस सत्र में भी हंड्रेड परसेंट आने का चांस पूरा पूरा फुल है, ठीक है ना। तो बहुत लड़के ये सोच रहे हैं कि हमको याद नहीं होता है, जैसे कि मैं वीडियो देख लिया याद नहीं हुआ, तो आप लोगों को वीडियो के लास्ट में बताएंगे याद कैसे करना है। आप सिर्फ वीडियो में बने रहिए और इसको ध्यान से देखते रहिए, क्या क्या मैं पढ़ रहा हूँ, क्या क्या समझा रहा हूँ, ठीक है ना। वीडियो में बने रहिए, आप लोगों को जल्द से जल्द हम इसको समझाते हैं कैसे आपको लिखना है आसान तरीके में। Today our life is governed by science and it is difficult to imagine without science. कहने का अर्थ ये, हमारे हमारे जीवन की बात बता रहा हूँ। आज जो हमारे जीवन है विज्ञान के अधीन है, मतलब विज्ञान के हम लोग क्या है, अधीन हो गए हैं। बिना विज्ञान के कल्पना करना बहुत मुश्किल हो जाती है। हम लोग जो इमेजिन कर रहे हैं, कल्पना करते हैं, वो क्या होता है, बहुत मुश्किल हो जा रही है। Today our life is governed by science and it is difficult to imagine without science. मतलब कहने का अर्थ ये है कि आज जो हमारा जीवन, ठीक है ना, विज्ञान के अधीन है, बिना विज्ञान के कल्पना करना भी क्या है, बहुत मुश्किल है। आगे चलते हैं, इमे आगे चलते हैं, यहाँ से देखते हैं the modern age in the modern age is the age of science. मतलब ये कहने का अर्थ है आधुनिक युग विज्ञान का युग है। देखा जाए द मॉडर्न, ठीक ना, age is is the age of science. मतलब क्या है, आधुनिक विज्ञान जो है ये क्या है, विज्ञान का युग है। Science has made impossible things possible. मतलब ये कहा जा रहा है इसमें कि जो इम्पॉसिबल उसको क्या कर रहा है, पॉसिबल बना दे रहा है। मतलब कहने का अर्थ यह है बिना विज्ञान के आज हम कुछ भी नहीं सोच सकते हैं, मतलब संभव के संभव कर सकते हैं। विज्ञान ने असंभव को भी क्या करता है, संभव बना देता है। इस बात को आप लोगों को समझ में आया होगा। Science has made impossible things possible, मतलब कह रहा है ये विज्ञान ने असंभव की संभव बना दिया, मतलब असंभव बातों को क्या करता है, संभव बना देता है। अब आगे चलते हैं, we can think of anything without science. मतलब ये कह रहा है बिना विज्ञान के आज हम कुछ नहीं सोच सकते हैं। तो लिखा है we can think of anything without science, मतलब बिना विज्ञान के हम लोग कुछ भी नहीं सोच सकते हैं। It is very useful to us In every walk of life. मतलब ये कहा जा रहा है कि यह बहुत ही कारगर है, मतलब ये बहुत ही क्या है हमारे लाइफ में कारगर है, हमारे लिए जीवन के हर मोड़ पर, ठीक ना, विज्ञान की आवश्यकता पड़ रही है। अब आते हैं the invention of the electricity is a great boon. मतलब ये कहा जा रहा है बिजली की खोज आज बड़ा वरदान है। जैसे कि आप लोग सुने होंगे बिजली के बारे में, बिजली जो खोजी गई, बिजली कहाँ से आया, कैसे आया, उत्पन्न हुआ, ये क्या है सबसे बड़ा वरदान है। बिजली के बारे में हम लोग पूरा डिटेल पढ़ेंगे इसमें। तो यहाँ जानते हैं it is now use to cook. Cook माने क्या होता है, खाना बनाना, ठीक है ना। तो हम लोग कहाँ यूज करते हैं, खाना बनाने में करते हैं। Our food, भोजन बनाने में करते हैं। टू वॉश our cloth, कपड़ा धोने में करते हैं। एंड, um, लाइट और हाउसेज एंड स्ट्रीट, मतलब ये कह रहे हैं कि घर के आसपास की जितनी होती हैं लाइटें जलाते रहते हैं, घर के बाहर चाहे घर के अंदर, ठीक है ना। तो इसके बारे में कह रहा है। तो आप लोगों के यहाँ तक समझ में आया होगा कि विज्ञान हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण है। विज्ञान जो है, विज्ञान के हम क्या अधीन है, विज्ञान के बिना हम कुछ सोच नहीं सकते हैं। विज्ञान जो भी असंभव इम्पॉसिबल रहता है उसको क्या बना देता है, पॉसिबल बना देता है। तो यहाँ तक आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा। अब आगे चलते हैं। इट रन्स आवर ट्रेन, मतलब हमारे जो ट्रेन भी चलते हैं ना तो विज्ञान के ही अधीन चलते हैं, ठीक ना, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिक का खोज, ए, क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का खोज किसने किया था, विज्ञान ने किया था। The electronic fan, electronic fan भी क्या होता है, आप लोगों के पास घर पे हर लोगों के पास फैन होंगे इलेक्ट्रॉनिक फैन, तो वो भी जो खोज किया गया था तो क्या किया था, विज्ञान, विज्ञान नहीं किया था। Mobile phone, television, heater, press, the radio, mobile phone हो गया, ईटीसी। मतलब यहाँ से कहा जा रहा है ये कि हमारा यहाँ से it runs our train, the electric, electric fan, the heater, the press, the radio, the television, mobile phone ETC make our life comfortable. मतलब हमारे जीवन में जो है ना विज्ञान इतना आरामदायक बना दिया है कि हम क्या हो गए हैं, अब न तो हमारी न तो कोई काम बन रहा है, न तो कोई काम कर रहे हैं, ठीक ना। आलसी के मारे हम लोग क्या कर रहे हैं, बैठे हैं। पहले के ज़माने में हुआ क्या करता था, पहले ज़माने में लोग क्या करते थे, बेना डुलाते थे और क्या होता हाथ से पंखे डुलाते थे। बच्चे जो होते थे पहले में प्राइमरी और स्कूलों में पढ़ते थे तो वो सब क्या करते थे, हाथ में दफ्ती लेकर घर से ही चल देते थे और उसको क्या करते थे, डुलाते रहते, डुलाते रहते, डुलाते रहते। आजकल क्या है, लड़के फैशन बना लिए हैं, अब एसी में पढ़ना है, पंखा चाहिए, अगर लाइट नहीं है तो आप इन्वर्टर चलाइए या फिर जनरेटर चलाइए, ये सब का व्यवस्था आ गया है, ठीक है ना। तो अब इस समय की लाइफ जो होती है संघर्ष के लिए नहीं बना है। मतलब अब आजकल के लड़के क्या है, संघर्ष नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं कर रहे हैं? जितने लोग संघर्ष कर रहे हैं वो डॉक्टर इंजीनियर बन रहे हैं, और जो नहीं संघर्ष कर रहे हैं उनको तो बता ही नहीं सकता मैं, क्योंकि आप लोग जानते होंगे।
आगे चलते हैं। Science has help doctors is fighting disease, मतलब ये कह रहा है कि विज्ञान ने रोगी से लड़ने के लिए डॉक्टर की मदद की है। मतलब ये जान लीजिए जो विज्ञान है, साइंस है, क्या किया है, रोग, रोग से लड़ने के लिए, ठीक ना, डॉक्टर की क्या किया है, मदद किया है। वन, ए, उसके बाद से देखा जाए रेडियम एक्सरे एटीसी, मतलब ये जो विज्ञान की खोज है कि रेडियम एक्सरे सब ये मिला, ठीक ना, एक्सरे आप लोग कराते होंगे, वो भी क्या है, विज्ञान का ही है। आर वंडरफुल, आश्चर्यजनक की बात है, ठीक है ना। इन्वेंशन ऑफ साइंस, मतलब क्या किया है, ये खोज साइंस ने ही किया था। It's gives ear to blind, मतलब कहने का अर्थ यह है यह अंधे को आंख देता है। लंग्स टू डम्प, डम्प मतलब होता है आप लोगों को बता देते हैं गूंगे होते हैं, ठीक है ना, तो गूंगे को क्या देता है, जीभ देता है। टंग्स टू डम्प, गूंगे को जीभ देता है। लेग टू लैम्प, मतलब लंगड़े को पांव देता है। ईयर्स टू डेफर, मतलब कान, ए, बहरे को क्या देता है, कान देता है। Science has given us different type of machine, मतलब साइंस जो है डिफरेंट टाइप का बहुत विभिन्न प्रकार के मशीनों को देता है, ठीक है ना, मशीन बनाता है, देता भी है, ठीक है ना। It is a good servant but a bad master, मतलब कहने का अर्थ यह है, यह एक अच्छा सेवक है और बुरा सेवक भी है, मतलब बुरा मास्टर टीचर भी है। तो कहने का अर्थ ये है कि आप लोग ये इस वीडियो को आप लोग देख रहे होंगे तो आप लोगों को एक बात बता देते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से है, आप लोगों को याद करने का तरीका मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले आप लोग इस बात को जान लीजिए थोड़ा सा यहाँ पर कि ये पूरा का पूरा आप लोग देख लीजिए, पहले इस आप लोग ध्यान से देखिए। अब यहाँ देखिए आर्टिकल लिखा है साइंस पर आपको देना है, तो सबसे पहले इसमें को पूरे मीनिंग एक बार एक बार अच्छे से आप लोग इसको पढ़िए, ठीक है ना। मीनिंग पढ़ने के बाद से आप लोगों को एक बात बता देता हूँ सिंपल, आप कम से कम दो तीन लाइन चार लाइन लिखने की कोशिश कीजिए, और सब जो होता है उल्टा सीधा इसमें का उसमें डाल देंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि आर्टिकल एक ऐसी चीज़ होती है कि आप मेन बातों को लिखिए, उसमें कोई गलत नहीं होता। पहले ये होता था कि हेडिंग बाय हेडिंग ऐसे में चलता है, लेकिन आर्टिकल में ऐसा कुछ नहीं है। आप चाहिए तो फर्स्ट, फर्स्ट लाइन ये लिख लिए पूरा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है ना, यहाँ तक लिख लिए। अब चाहिए तो नीचे से भी लिख सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसी टाइप होनी चाहिए, जैसे मैंने इलेक्ट्रॉनिक के बात किया तो उल्टा सीधा नहीं हो, कुछ नीचे से वर्ड ऊपर भी लिख सकते हैं, ऊपर से नीचे भी कर सकते हैं, इसमें आराम से लिख सकते हैं। अगर मान के चलिए पेपर में कुछ भूल भी जाते हैं तो सिंपल तरीका एक मैं बता देता हूँ कि आप उस लाइन को छोड़ दीजिए, दूसरा लाइन पकड़ लीजिए, आराम से आप लिखते चलिए लिखते चलिए, कोई दिक्कत नहीं है। आर्टिकल में किसी प्रकार का दिक्कत नहीं होती। ये जान लीजिए आप क्या लिख रहे हैं और क्या तथ्य है। जैसे आप लोग को अगर कोई कहानी सुना दिया गया राजा रानी का, तो आप लोग क्या करते हो, टीचर सुनाता कुछ और, लेकिन अगर आपको कह दिया जाए तो उसमें से आप भी क्या करते हो, पूरा काट पीट कर देते हो, तो उसी को ही आर्टिकल बोलते हैं। मतलब वो टीचर कुछ और सुनाया लेकिन आप क्या किए, कुछ और बताएँ, ये नहीं कि पूरा का पूरा हुबहू ऐसे ही बता दिए। कुछ आप मोटिफाई करते हैं तो जो मोटिफाई करते हैं उसी को आलेख लेख कहते हैं या आर्टिकल कहते हैं। तो ये आप लोगों को पूरे अच्छे से समझ में आया होगा कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो ये आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा कि विज्ञान वरदान या अभिशाप है। तो यहाँ लास्ट में दिया हुआ है it is good servant, it is a good servant, मतलब जो विज्ञान होता है वो तो एक सेवक के रूप में काम करता है, लेकिन बहुत बुरा भी होता है। जैसे एटीएम है, एटीएम का मशीन आप गए और वहाँ से निकाले पैसा, क्या हुआ, मशीन से निकला ही नहीं, दूसरा किसी को मिल गया। या फिर कभी कंप्यूटर का काम होता है, कहीं कहीं देखते हैं आप बिजली का खोज तो हो गई है, लेकिन किसी को अगर मार देता तो क्या होता है, उसका पैसा लगेगा ही, क्योंकि वो बेड सर्वेंट हो गया, बेड टीचर हो गया। क्योंकि बहुत से ऐसे जो होता है साइंस ने खोज दिया, जैसे तोप गोला ये सब खोज दिया है, उसकी वजह से क्या करता है, जब बमबारी करता है तो मनुष्य का ही नुकसान होता है। तो किसी प्रकार से साइंस का फ़ायदा भी करता है, कभी-कभी क्या होता है नुकसान भी करता है। साइंस के बिना हम रह भी नहीं पाते हैं, ऐसी बात भी है। लेकिन साइंस के तरीका देखा जाए तो साइंस के अगर रह भी नहीं पाते तो साइंस के बिना हम, साइंस से हम क्या होते हैं, आत्मघात भी हो सकते हैं। जैसे मान के चलिए आप लोग ये सुने होंगे साइंस में कि क्या होता है एग्रीकल्चर, पहले खेतों में अनाज कम होते थे, लेकिन साइंस की दुनिया ऐसी आ गई, टेक्नोलॉजी आ गया कि हमारी खेती में बहुत अच्छा खेती हो रहा है। अब कम ही मजदूर भी लग रहे हैं, कम ही काम में अच्छे दाम में मिल जा रहे हैं, ठीक है ना। तो ये है हमारी साइंस की दुनिया। तो ये साइंस की दुनिया पूरी अच्छे तरीके से चल रही है। आप लोगों को यही करना है कि अपनी दुनिया बनाना है, दस नंबर कैसे आएगा। तो आप लोगों को जो तरीका मैं बताया हूँ तो आप लोग दो तीन लाइन याद कर लीजिए और ऊपर नीचे लाइन को लिख दीजिए, आ जाएगा। क्योंकि आप लोग एक बार कहानी को इसको सुन लोगे ना तो पूरे अच्छे से आ जाएगा, ठीक है ना। तो आप लोग वॉचिंग करने के लिए thank you, ठीक है ना। लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करते रहो बस।